सब्सक्राइब आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो के अंतर हम बात करेंगे टीम प्रोवाइड करेंगे जो आज आज आयरलेंड वर्सेस जिम बामबे की बीच में थर्ड ओडी मुकबला खेले जाना है उसी के बारे में बात करेंगे पूरी की पूरी प्लेंग 11 सेट क करेंगे और यह जानेंगे किस प्लेयर की पर्फॉर्मस या पर इंपॉर्टेंट रहेगी पॉइंट दिलाने के लिए लेकिन काईज यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटावट से यूट्यूब चैनल को यहां पर आपको सर्च करना है ड्रीम शेयर टिप्स और डिरेक्ली जॉइन हो जाना है जिसे प्रॉब्लम हारी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है उसके थुरू भी आप यहां पर जोइन हो सकते हैं यहां मेरा वाटसप नंबर भी अविलेबल है इसक अच्छे कासे पॉइंट अचीव करे थे ड्रीम 11 के अंदर 439 पॉइंट अचीव करे थे और यहां पर बात करू तो माइफेब 11 की तो माइफेब 11 के अंदर 442.75 पॉइंट अचीव करे थे शांदार एक तरफा विनिंग होई थी जिसने भी इस टीम के तुरू जाकर स्मॉ किट कलब बैलफास्ट के अंदर खेले जाने वाला है और जो पिछ है वो न्यूटरल कंडिशन का पिछ है बैटिंग और बालिंग दोनों को सपोर्ट देगा बैटिंग के साथ साथ में यहां पर फास्ट बालर्स को पेसा उसको अच्छा कासा स्विंग मिलेगा तो है यहां पर बैटिंग करने के लिए आएंगे क्रेज एरविंस फस्स एकंड टां के उपर आएंगे उसके बाद में उसी सिक्वेंस के अंदर वैटिंग करने के लिए आएंगे बात करो तो फर्स्ट ओपनिंग करने के लिए जैम्स मैक कॉलम और पॉल स्टार्विंग यहां पर ओपनिंग करने के लिए उसके बाद में फर्स्ट डाउन के अंदर एंड्रियू बेलवेरियन विलियम पॉर्ट फील्ड केविन ओब्रेन एल टकर एस गेट काट मार कादीर एम मेकब्रीन टिम मुर्तगा बॉइंड रेंकिन इसी सीक्वेंस के अंदर यहां पर बैटिंग करने के लिए आएंगे यहां पर आपको बता तूँ फ्रेंड्स यहां पर आल राउंडर के सेक्शन को लेना और बॉलिंग को लेना अच्छा खासा वो रहेगा क्योंकि आल चेका से पॉइंट्स दोनों सेक्शन के अंदर मिलने की उमीद है और आइरलेंड की टीम की बात करो दो आइरलेंड की टीम की फर्फॉर्मेंस शांदार चल रही है यहां पर उन्होंने अपने दोनों मुकाबले जो हैं वो शांदार तरीके से यहां पर जीते हैं जिमबाम जिंबाम्बे की बात करूँ तो जिंबाम्बे की जो परफॉर्मेंस है वो इतनी जादा कोई खास नहीं चल रही है, दोने मुकाबले के अंदर जिंबाम्बे यहां पर हारा है, और जहां तक अभी टीम की जो नियूस है, किसी भी तरीकी की कोई चेंजस करने की अपडेट न जाएं तो उसके according भी आप अपनी team के अंदर captain और वाइस captain का selection कर सकोगा। आप चाहें तो यहाँ पर भी रेंगिन को भी ले सकते हैं अच्छे बॉलर हैं काफी अच्छा खासा विकित यहां ले सकते हैं लेकिन कोछ एक लास्ट के मैच की अधी मैं बात करूँ तो इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिला इतने ज़्यादा कोई विकित इनोंने नहीं के लिए हैं लेकिन यहाँ पर के जर्विस को लेना ज्यादा बैटर ऑप्शन रहेगा उसके बाद में टीम उर्तगा और थाविट नंबर के उपर तीछ अतारा को मैं नहीं आप लिया है कैप्टन और वाइस कैप्टन के अंदर मैंने एस विलियम्स को लिया हुआ है और व कैप्टन या वाइस कैप्टन ग्रेंड लीग में बनाते हैं तो टीम और तका बैस्ट ऑप्शन रहेगे इनके साथ में भी यहाँ पर आपको जाना चाहिए तो फ्रेंड्स ये ती टीम इसके दूरू आप जा सकते हैं और अपनी वियनिंग कर के आ सकते हैं और यहाँ आप पर अपना थोड़ा से डिफरेंट कॉंबिनिशन सेट कर सकते हैं सी एल विंड को चाहें तो आप यहां पर कैप्टन या वाइस कैप्टन के सेक्शन में भी सेलेक्ट कर सकते हैं ओके प्रेंड्स थैंक यू सो मच और बेस्ट अव लग